नवरात्रि यानी नौ रातें। इन नौ रातों और दस दिनों के दौरान शक्ति स्वरूपा देवी के नौ रूपों की पूजा की जाती है। दसवां दिन दशहरा के नाम से प्रसिद्ध है। नवरात्रि वर्ष में चार बार आता है। पौष नवरात्रि, चैत्र नवरात्रि, आषाढ़ नवरात्रि और अश्विनी नवरात्रि। नवरात्रि प्रतिपदा से नवमी तक मनाया जाता है। नवरात्रि के नौ रातों में तीन देवियों महालक्ष्मी, महासरस्वती और दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा होती है, जिन्हें नव दुर्गा कहते हैं। इन नौ रातों और दस दिनों के दौरान शक्ति स्वरूपा देवी के नौ रूपों की पूजा होती है। दुर्गा का मतलब जीवन के दुख को हटाने वाली, अर्थात दुर्गा दुर्गति नाशिनी, समस्त कष्टों से छुटकारा दिलाने वाली देवी माँ दुर्गा स्वरूपा। नौ दुर्गा यानी माँ दुर्गा के नौ रूप। इन नौ रूपों में नौ औषधियां भी विराजती हैं। माँ अम्बे के ये नौ रूप जो समस्त रोगों से बचाकर जगत का कल्याण करते हैं। नवदुर्गा के नौ औषधि स्वरूपों को सबसे पहले मार्कंडेय चिकित्सा पद्धति के रूप में दर्शाया गया और चिकित्सा प्रणाली के इस रहस्य को ब्रह्मा जी के द्वारा उपदेश में दुर्गा कवच कहा गया। ऐसा माना जाता है कि ये औषधियां समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली और उनसे बचा रखने के लिए एक कवच का निर्माण करती हैं, इसलिए इसे दुर्गा कवच कहा गया। इनके प्रयोग से मनुष्य अकाल मृत्यु से बचकर लंबी आयु जीता है। तो आइए नौ औषधियां जिन्हें नव दुर्गा के रूप में जाना गया, हम उनकी बात करेंगे। द्वितीय ब्रह्मचारिणी यानी Bramhi. Bramhi नव दुर्गा का दूसरा रूप ब्रह्मचारिणी है। ये आयु और स्मरण शक्ति को बढ़ाने वाली, रुधिर विकारों का नाश करने वाली और स्वर को मधुर करने वाली है, इसलिए Bramhi को सरस्वती भी कहा गया है। ये मन एवं मस्तिष्क में शक्ति प्रदान करती है और गैस व अन्य मूत्र संबंधी रोगों की प्रमुख दवा है। ये रक्त विकारों को बाहर निकालने में समर्थ औषधि है। अतः इन रोगों से पीड़ित व्यक्ति को ब्रह्मचारिणी की आराधना करनी चाहिए। अगली कड़ी में कल हम बात करेंगे नवरात्र के तृतीय दिन की देवी चंद्रघंटा के बारे में और बताएंगे आपको क्या है देवी चंद्रघंटा के औषधीय गुण। यदि आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरोध है कि हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें। देवी माँ की कृपा आप पर सदैव बनी रहे। जय माँ दुर्गे।